सबी सदस्यों को नमस्कार आज 29 में आज एक खुशी का ख़बर देना चाहता हूँ आप सबी को अज सुबर जो है करीब 8 बजे के समय मुझे हमारे जो एक बहुत ही फेमस एक परस्नलिटी मेजर डॉक्टर मोहमद अली शाह जो 26 असम राइफल में सर्विस कर चुका है उनका जो है बहुत ही एक मल्टी फेसिटेट है परस्नलिटी कई सिनेमा में और आपके डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं कई इंटर्विव देते हैं उनका मुझे एक मेसेज आया कि तुलसी नायर साथ मैं आपका इंटर्विव लेना चाहता हूं आप बहुत अच्छे काम कर रहे हैं मैं आपके फैन हूं कई दिनों से मैं आपका फोलो कर रहा हूं यानि कि यूट्यूब में जो मेरा निकलता है वीडियो सो लगा तो मुझे जो है काफी खुशी हुई तो सर ने जो है मुझे बाद में बताया कि उस वक जो है वो कुछ लाइव इंटर्विव में था टीवी शुरू हुआ बहुती बढ़िया लगा मुझे उपन ले उन्होंने बात की मेरे से और कुछ जो है अभी कुछ दिन पहले एक दो दिन पहले जो लाइव जो आया था हमारे जो असम राइफिल्स के एक जवान जो है फेस्बुक में लाइव आया था उसके बारे में फिर मेर जो पर्सनल जो हमारी इशू है डिवल कंट्रोल डेड़ घंटे तक जो है लगबाग डेड़ घंटे से विए एक दो मिनट ज्यादा मेरे से बात किया है कल उन्होंने कहा मुझे लिंक भेज देंगे हो मुझे पूरा भरुशा है कि सरका जो साथ है बहुत यह अच्छा मैंने मेजर सर्फ साब को क्लियर कटके कम्प्लीट जो है एक क्या कहते हैं उसको खुला किताब की तरह मैंने उनको बताया और यह जो है उनका चैनल जो है कई लोग देखते होंगे काई जनरल ऑफिसर वगरा तो हमारे जो इशू है जो डिवल कंट्रोल का जो हम एस्सोशे करने के लिए उसको रिंस्टेट करने के लिए और दूसरा जो उनका जो भी डेडिकेशन है असम राइफिल्स के जवानों के बारे में उनको करने के लिए इसी वीडियो के द्वारा मैंने बताया है कल जब चैनल आ जाएगा लिंक जब आ जाएगा तो मैं शेयर कर करेंगे और बहुत ही खुशी की बात है बहुत इतना अचा बड़ी ओफिसर जबकि दिल्ली जो परेड चल रहा था उस वक्त जो है दोनों टांग जो है उनका तकलीफ था देखिए जो लीड कर रहा था परेड को जाएंगे जानना चाहेंगे उनका नाम है दुबारा बता जहांकि जो इंटलीजेंश से सब कुछ जो है बिलकुल फिट एक फोर्स है जो के अपने में एक अलग सा है जो कि बिलकुल जो सेक्यूलर जो हम बोलते हैं हर देश हर प्रांथ के लोग पसम राइफिल में रहते हैं उनका अलग सा एक आइडेंटिटी है और साब जो हमें उनके जो हमारे जो प्रोप्लम को समझा है मैंने उनको बताया है कुछ अधिक जो है ओडेंस के साथ जाएंगे इसका पोजिटीव एक्शन होगा मैं समझता हूं इतना कहते हुए धन्यवाद जय हैं जय आरेवाद जय भारत माता